पहले हम filter लगाएंगे shift-e-space करके Ctrl-L एक बार उसको हम sorting कर लेते employee id से a to j employee sorting हो गया ठीक है fit to content कर लेते है और oca ठीक है अब हमें conditional formatting लगाना है conditional formatting कर देखना है स्लेट करिंग पूरे डेटा हमें लाना है लेट से डायक्टर कॉलम जॉब डिस्क्रिप्शन में conditional formatting है हाईलेट सेल रूल तेक्स डाट कंटेंज डायक्टर अब करते जीटे डायक्टर सब कर्दिसल formatting से हो गया लेट से हमें नंबर पर करना है करने स्लेट से फर्मैटिंग में जाएंगे नंबर फिल्टर बिट्विन कर लेते हैं हमें निकालना है 40 तू 60 कि कि